फोते बाजिले के गाव नूर्की अहली में ओनर किलिंग का मामला सामने आया है आरोप है कि ससुराल गए 32 साल के एक शक्स की उसकी पत्नी सास और ससुर सहीत करीब डेर दर्जन से अधिक लोगों ने मिलकर हत्या कर दी मृतक के शरीर पर गंभीर चोटके निशान मिले है और इस मामले में पूलिस ने मृतक के भाई की शिकायत पर हत्या का मामला दर्ज कर लिया है डियेसप्टी अजैप सिंग ने बताया कि शिकायत में मृतक की पत्नी अनीता सास ससुर और अन्ने इश्टेदारों सहीत 11 नामज बेहन ने बताया कि करीब चार साल पहले गाव नूरकी अली निवासी अनीता के साथ उनके ममेरे भाई निशान्त की अंतर जातिये लव मैरिज हुई थी लड़की की रजा नमंदी से ही यह शादी हुई थी और कोट से भी शादी का पंजिकरण करवाया गया था मृतक की बेहन ने बताया कि कुछ दिन पहले निशान्त की पत्नी अनीता अपने माई के जरूरी काम से गई थी उसके बाद वापस नहीं आई बीटे दिन निशान्त अपनी मोसी के यहाँ शादी के कारिकरण में आया हुँ था और वापस घर जाते हुए रास्ते में निशान पास अनीता का फोन आया उसे अपने गाव नूर की अली बुलाया आरोपय की निशान्त पत्नी को लेने के लिए गाव नूर की अली पहुंचे तो वहाँ पर ससुराल वालों ने पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी ने बताया कि फिलाल पुलिस ने मृतक की पत्नी और कुछ रि रफ्तार नहीं होते तो परिवार के लोग धरना परदर्शन करेंगे पोस्ट माचम की कारेवाही को लेकर भी परिजनों ने पूलिस पर लेट लतीफी के आरोप लगाए हैं कि बता रहे हैं बार बढने तो नहीं हमारे पास इंफोरमेस्न और थी कि एक व्यक्ति निसांथ चोट लगने कांप एकस्पाय हो गया है जिस पर आज उसके प्रिवार के वेक्ति याँ आये थे और जिनों ने पुलिस को कम्प्लेंट दिया है कि निसांत की उसके सद्रोड बाला ने पीट-पीट ग्रत्या करती है जिसमें करीब गेराथ में बाही देम है और अटनों अन्य वेक्ति है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें थान्य वाल सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें